हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, अच्छी तरह से अपना ख्याल रख रहे हैं। वैसे तो आज आप लोगों ने टाइटल पढ़ ही लिया है, मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ एक पावरफुल रेमेडी जिससे कि आप अपने बालों की काफ़ी अच्छी से ग्रोथ कर सकते हैं। और वैसे आप लोगों के बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रही है कि दीदी आप अपनी हेयर कटिंग करिए, मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा you know लंबे हो चुके हैं। और चलिए मैं आज आप लोगों की रिक्वेस्ट पे अपने you know आज मतलब थोड़े दिनों बाद मेरी आप वो वीडियो भी देख लीजिएगा, तो ज़रूर पूरी वीडियो को एंड तक देखें। वैसे मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि किस तरह से आप अपने बालों को लंबा कर सकते हो, काला बना सकते हो और एक बहुत अच्छा सा वॉल्यूम भी दे सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं आपके हेयर अगर आप वॉल्यूमाइज रहते हैं और आपके बाल you know premature greying hair है, जिसे कि आप अपने बालों को रिवर्स भी कर सकते हो। तो मैं आपको सिर्फ और सिर्फ तीन चीज़ों के ही बारे में यहाँ पे बताने वाली हूँ, तो उसे आप ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए, बाल अगर मेरे प्री मेच्योर हैं तो मैं उसके लिए क्या करती हूँ, और बालों को हमें काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव करना है, जैसे वॉल्यूमाइज देना है। अगर आपको आपके बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी दिखाना है, हेल्दी भी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमारे बाल ही हमारे खूबसूरती का काफ़ी ज़्यादा you know चार चाँद लगाते हैं। और बाल अगर अभी जब भी आप अगर ओपन करते हो तो काफ़ी ज़्यादा you know आपको भी अच्छा लगता है जब भी मार्केट में जाओ, या फिर बाल अगर आपके बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं तो लोग देखते रह जाते हैं, मैंने ये नोटिस किया है। तो इसके लिए आपको बहुत छोटी सी चीज़ करनी है, बहुत ज़्यादा जदोजहद करने की ज़रूरत नहीं होती है। हमारे किचन में जो चीज़ें अवेलेबल होती हैं उसी को यूज़ करना होता है, जिससे कि बाल आप अपने काले कर सकते हो, लंबे कर सकते हो और घने कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आपको एक सबसे पहले जो डाइट होती है वो मैं बताती हूँ कि जो डाइट मैं फॉलो कर रही हूँ कुछ दिनों से, तो उसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं मुझे और आप लोगों को भी ये रिज़ल्ट देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। तो मैं मॉर्निंग टाइम पे कैसे होता है, जब भी आ, सो करके उठती हूँ मॉर्निंग में, तो मैं यहाँ पे लेती हूँ एलोवेरा का और आंवला का जूस। ठीक है दोस्तों, तो एलोवेरा जूस लेती हूँ मैं एक चम्मच के तकरीबन, आंवला का जूस लेती हूँ एक चम्मच के तकरीबन, और इसके अंदर आपको गुनगुना पानी डालना होता है। अगर आपके पास गिलोय है घर में तो आप गिलोय के पत्ते जो होते हैं उसका भी सेवन आप कर सकते हो। तो उससे क्या होता है, जो हमारे झड़े हुए बाल होते हैं, सफ़ेद बाल होते हैं, जो प्री मैच्योर ग्रेइंग हेयर होते हैं, उसे वो रिवर्स करने का भी काम करते हैं। तो ये जो तीन चीज़ें हैं ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। गिलोय आप सभी जानते हैं, जिसे कि हम अमृता के नाम से जानते हैं। अमृता जो कि हमारे लिए अमृत की तरह काम करता है हमारे शरीर में, हमारे बालों के लिए, आंखों के लिए, you know हर एक चीज़ के लिए। डायबिटिक पेशेंट है तो और भी ज़्यादा अच्छा है, गिलोय का सेवन करिए। उम्र चाहे आपकी पचास साल हो, साठ साल हो, फिर भी अगर आप अपने बालों को रिवर्स करना चाहते हैं, प्री मेच्योर ग्रेइंग हेयर को, सफ़ेद बालों को अगर आप रिवर्स करना चाहते हैं, तो इस आप रेमेडी को और ये जो चीज़ें जैसे मैंने आप लोगों को डाइट बताया है, इसे आप ज़रूर फॉलो करें। मॉर्निंग में अगर आपने एलोवेरा जूस और आंवला का जूस पीना, सेवन करना शुरू कर दिया ना दोस्तों, तो कुछ ही दिनों में ही आपको फ़र्क देखने के लिए मिलेगा आपके बालों में। आंखों, आई साइट आपकी अच्छी हो जाती है, बाल तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो जाती है। तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपने भूल भी गए तो मॉर्निंग टाइम पे आप ये ज़रूर करिए, क्योंकि इससे आपका स्टमक भी क्लीन होता है और काफ़ी अच्छा रहता है।
तो ये जो चीज़ें हैं ये मैं डाइट में हमेशा फॉलो करती हूँ मॉर्निंग टाइम पे और जो ये रेमेडी है आप इस तरह से अगर प्रिपेयर करके अपने बालों पे इसे यूज़ करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। कैसे होता है जो हम गिलोय है काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है, जैसे मैंने आप लोगों से कहा कि अमृता इसे कहा जाता है, एक बेल की तरह होता है। मैंने जैसे कि अपने you know इस तरह से घर में ही गार्डन बना करके रखा हुआ है और ये पूरा अच्छी तरह से देखिए जालियों पे पूरा फैल जाता है। छोटी सी अगर डंठल भी अगर आप अपने घर पे लगाते हो, बालकनी में लगाते हो अमृता गिलोय को लेकर के, तो ये आपके बालकनी में काफ़ी अच्छी तरह से पूरे स्प्रेड हो जाते हैं और काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है इनकी। बिल्कुल इसी तरह से आपके बालों के भी ग्रोथ होने वाली है और बाल आपके लंबे समय तक आप काले भी रख सकते हैं। तो ये जो गिलोय होता है दोस्तों, आपको इसे लेना होता है और गिलोय को अच्छी तरह से आप अगर मिक्सर ग्राइंडर में इसे बारीक पीस करके पेस्ट बना करके भी अगर आप ले लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा। इसी के साथ में आप यहाँ पे ले सकते हैं एलोवेरा जो प्लांट बेस्ड होता है, जैसे कि आप मेरे गार्डन में देख रहे हैं। तो यहाँ पे मैं इन दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन ले रही हूँ, एक तो मैं गिलोय ले रही हूँ और यहाँ पे मैं ले रही हूँ हमारा एलोवेरा। तो आप एलोवेरा पीजिए, आंवला भी उसका इंटेक करिए क्योंकि विटामिन सी काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। और देखिए इसी से हमारे बालों की ग्रोथ अच्छी होगी और बाल हमारे काले होना शुरू। कुछ ही टाइम से यूज़ कर रही हूँ तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ में अपनी जो रेमेडी है, जो मैं जो डेली चीज़ें करती हूँ जिसे कि मैं आपको बता सकूँ और आपको भी इसका रिज़ल्ट अच्छा मिल सके, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एलोवेरा और गिलोय को जो है अच्छी तरह से एकदम you know बारीक इस तरह से पेस्ट बना करके ले लेना है और इसे आप स्टेनर की हेल्प से छान लीजिए। इसके अंदर आप कलौंजी का भी इस्तेमाल ज़रूर करिए। जो कलौंजी होता है आप इसे ऑयल फॉर्म में ले लीजिए या फिर आप कलौंजी लेते हैं रॉ फॉर्म में तो उसमें मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके इन तीनों को आप पीस सकते हो, एक बारीक पेस्ट बना सकते हो। फिर इसको क्या करना है, मसलिन के कपड़े से, मलमल के कपड़े से उसको छान लीजिए और ये आपकी रेमेडी यहाँ पे रेडी हो जाती है। अगर आप इसमें विटामिन ई की कैप्सूल या फिर कैस्टर ऑयल मिलाना चाहते हैं या फिर नारियल का तेल मिलाना चाहते हैं तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, मैं आप लोगों को ये भी बता दूं, इस रेमेडी को मेन एंड वीमेन दोनों यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अगर परेशान है सफ़ेद बालों से, प्री मैच्योर ग्रेइंग हेयर से, स्टॉप करना चाहते हैं, रिवर्स करना चाहते हैं दोस्तों, तो ये रेमेडी आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। मैंने इसे खुद यूज़ किया है, काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ और रिजल्ट आप लोगों के सामने है। आप लोगों की रिक्वेस्ट आती रहती है दीदी हेयर कट ज़रूर ज़रूर लीजिए, तो मैं आगे की अपनी जो वीडियो है शेयर करने वाली हूँ, उसमें आप लोगों को मेरी हेयर कट देखने के लिए भी मिल जाएगी थोड़े दिनों में। सो, इसी तरह से इस रेमेडी को प्रिपेयर करके अपने बालों पे इसका एप्लीकेशन जो है वो जड़ों पे एकदम अच्छी तरह से massage करते हुए आपको लगाना है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने इसे नाइट में प्रिपेयर करके लगाया तो और ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि नाइट में हमें जो टाइम मिलता है छः से आठ घंटे का जो समय मिलता है, ये हमारे स्कैल्प के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, री ग्रोथ हेयर करने के लिए स्कैल्प को एक हीलिंग मिल जाता है। तो ये हीलिंग, आप इसे एक रेमेडी औषधीय कह सकते हैं, हीलिंग रेमेडी है जिसे कि आप अपने बालों को दोबारा नए उगा सकते हो। जहाँ ब्लैडनेस है वहाँ पे भी आपके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह से यहाँ पे ग्रोथ होना शुरू हो जाएंगे। साथ ही साथ वाइट हेयर के लिए जैसे मैंने बोला आप लोगों को, प्रीमेच्योर ग्रेइंग हेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो वहाँ से जो नए बाल आएंगे वो आपके काले बाल आना शुरू हो जाएंगे। बट आपको ये सारी जो चीज़ें हैं फॉलो करना मस्ट है। जब आपने इसे फॉलो किया तो आपको मिलेगा हंड्रेड परसेंट रिजल्ट। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ये जो नेचुरल चीज़ें हैं ना काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं और ये नेचुरली हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए, मैं अगर स्किन की भी बात करूँ या फिर हेयर की बात करूँ तो दोनों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होते हैं। इससे कोई भी हमारे साइड इफेक्ट नहीं होता है। अगर कोई भी चीज़ अगर आपको जैसे कि नेचुरल चीज़ें अगर आपको हार्म करती हैं, जैसे आपको पता चलता है, तो आप पैच टेस्ट ज़रूर करिए। पैच टेस्ट करने के लिए आप अपने हाथों पे जो सेंसिटिव एरिया होता है या जॉ लाइन के जो सेंसिटिव एरिया होता है वहाँ पे आप इसे पैच टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इस रेमेडी को बना करके प्रिपेयर करके आप ज़रूर ट्राई करिएगा, जिसे कि मैं यूज़ कर रही हूँ काफ़ी दिनों से, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। वैसे आप भी कर सकते हैं और दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करिएगा वीडियो पसंद आने पे दोस्तों। तो बस यही है कि आपको इसे अच्छी तरह से प्रिपेयर करना है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया है। इसके अंदर आप गिलोय के पत्ते ले लीजिए, एलोवेरा के पत्ते ले लीजिए, फिर उसके अंदर आप कलौंजी डाल लीजिए, आप इसमें मेथी का दाना भी डाल सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से you know paste बना करके इसको अच्छे से छान करके कंटेनर में आप फिल करके स्टोर करके भी रख सकते हो आप अपने घर पे। जब भी आपको ज़रूरत लगती है आप हफ्ते में तीन बार इसे ज़रूर लगाएं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। जो स्ट्रैंड्स होते हैं हमारे बालों के, अगर मैं चोटी डालने की अगर मैं बात करूँ, मोटी चोटी के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपके जो बालों की स्ट्रैंड्स होती है, जो दो मुँहे बाल होने वाले होते हैं, उससे तो आपके बाल बच जाते हैं, दो मुँहे बिल्कुल भी नहीं होते हैं। साथ ही साथ बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत, सिल्की और सॉफ्ट आपको देखने के लिए मिलता है दोस्तों। तो आज की रेमेडी आई होप आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब मेरे चैनल को। अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ में इसे शेयर करिएगा दोस्तों। सो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, इस रेमेडी को यूज़ ज़रूर करिएगा। Bye bye, have nice day, have a great day, love you all.